जिन लोगों को कमजोरी है, धात की समस्या है, पेशाब से धात जाता है या फिर ज़्यादा स्वप्नदोष होता है, बचपन में ज़्यादा हस्तमैथुन इत्यादि कर रखे हैं, इन सभी कमजोरी को दूर करने के लिए आज मैं आपको बहुत ही आसान उपाय बताने वाला हूं, इसलिए vedio को ध्यान से अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, बरगद का वृक्ष हम सभी जानते हैं, यह बहुत ही उपयोगी होता है, चाहे उसका दूध हो या फिर उसका फल हो या फिर जड़ हो उसका, चाहे पत्ता हो, उन सभी समस्याओं में दोस्तों यह बरगद का प्रयोग किया जाता है। अब कई लोग पूछे सोचेंगे कि ये तो सब पुराने समय का दवा है, काम नहीं करता है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं कुछ दिनों तक, बरगद का बीज को आप ले लेते हैं, फल को ले लेते हैं और उसे सुखा कर आप पाउडर तैयार कर लेते हैं, उसमें थोड़ा सा आप मिश्री मिलाकर दूध के साथ अगर सेवन करते हैं तो आपको सभी तरह की जो भी कमजोरी है, चाहे dhatu samasya हो, चाहे हस्तमैथुन के कारण हो, सभी तरह की कमजोरी में आपको लाभ पहुंचाएगा और आपको स्वप्नदोष बिल्कुल ठीक हो जाएगा। स्वप्नदोष उन लोगों को होता है जिनके शरीर में कमजोरी होता है। अगर आप बरगद के फल का कुछ दिन सेवन करते हैं तो आपकी सभी तरह की कमजोरी ठीक हो जाएगी और आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। और उसका दूध भी अगर आपको मिल सकता है तो आप उसका बतासे में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फल जो है सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि दूध आपको ले पाना आसान नहीं है। आपको प्रत्येक दिन सुबह सुबह जाना पड़ेगा, करीब पाँच बजे, तभी आप दूध का सेवन कर पाएंगे। दिन में उसका दूध नहीं निकलता है, सुबह सुबह जब आप जाएंगे तभी निकलेगा। तो दोस्तों इस उपाय को करके आप अपने आप को पूरी तरह स्वस्थ कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको vedio हेल्पफुल रहा होगा। vedio को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।